दिले में जेडियों की राष्ट्रीकार्णी की बैटकुए इसमें चुनाव चिनम अदल्ले पर चर्चा की गई इस बाबत एक प्रस्ताव भी पायत किया गया पार्टी चुनाव आयोग से संपर कर ने चुनाव चिनम के लिए प्रभावी कारवाई करें इसके लिए पार्टी की राष्ट्रीकार्णी ने पार्टी के राष्ट्री अद्दक्सरी सरजादों को अधिकरत किया है कि वह चुनाव आयोग से संपर कर इससे संबंदित आउश इस प्रस्ताव के लिए जीट के बाद जेडियू के होसले काफे बुलंद है इस वक्त पार्टी खुद को और भी मस्बूत बनाने की कवायत में जुटे हुई है इस बैठक में सीम नितीश कुमार पार्टी के तमाम सांसद मंत्री समेट सौसे ज्यादा सदसे हिस्सा ले रहे हैं दिल्ले में जेडियू के राश्य कारिकारने की बैठक हुए इस बीच पट्टा में पार्टी विधायक शामरजक की नाराजगी की खबर ने बिहार में सियासत घर्मा दी है हाला कि शामरजक ने नाराजगी की बात से इंकार किया है लेकिन बीचेपी और जीतन राम मांची ने मौके को तोड़ते हुए उन्हें अपने साथ आने का ओफर दिया है इदर शामरजक ने जीतन राम मांची को दो टूक जवाब दिया है उन्होंने जेडियू में दलितों के अपमान से साफ तौर पर एंकार किया है राष्टिये जनता दल और जनता दलियो और कॉंग्रेस की संजुक्त अवियान नितीज कुमार के निरतित में बिहार की जनता ने 178 सीट दिये और जन्ता ने फैसला दे दिया और यहां दलीतों को पानित नहीं कह जाता है यहां दलीतों को समानित किया जाता है और मैं बड़े खुस हूँ बिहार में नेता प्रतिपक्षर प्रेम कुमार ने श्याम रजग को संदेश दिया है उन्होंने कहा है कि अगर श्याम रजग बीज़ेपी की नीतियों में आस्था जाहिर करेंगे तो उनका पार्टी में स्वागत है आज एडी के नए प्रदेश अध्यक्षर रामचंद्र पूर्वे हो सकते हैं सूत्रों की माने तो रामचंद्र पूर्वे को तीसी बार प्रदेश में पार्टी की कमान समालने की जब्मेदारी मिल सकती है पटना के पेर बहुर थान अलाके के खेतान मार्केट के पास सास्ते के विवाद को लेकर दो पक्षों के बीट जमकर जड़प हुई दोनों तरफ से पत्थरबाजी भी की गई इस पत्थरबाजी में कुछ पलसकर्मियों को चोटे आई हैं सीता मरी के गन्ना उत्पादर किसान बेहत बरेशान है मील प्रशासन की मानी के शिकार किसानों के साथ ना सिर्फ असुविधाओं का टोटा है बल्कि भुगता नहीं होने के कारण ज्यादा तर किसान भुख मरी के कगार पर पहुँच गे हैं बताय जारा है कि किसानों का मील प्रबंदन पर तकरीबन 50 करोड रुपे बकाया है जबकि इस मामले में मील प्रबंदन का कहना है कि हाल के दिनों में चीनी मिल बेहद घाटे में चल रहा है जिसकी वज़ह से किसान के भुगतान में देधी हो रही है पटन के यारपोर के पास जोपड पटी में आग लग गई आग की चपेट में आने से 10 जोपड़ियां जलकर खाक हो गई गंटों मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया जा सका पेड़तों के लिए सरकाई योचना के तहत मुआफ़जा देने का भरुसा दिया किया है मशन विश्वास के तहें पटना पॉलस ने बारह अपरादियों को गिरफ्टार करने में कामयावी पाई है पकड़े गए अपरादियों पर कई मामले दर्ज है पटना पॉलीस का लगाता जो अपरादियों के फिलाफ अभ्यान चल रहा है अपरेशन निश्वास के तहर उसमें आज हमारी टीम के द्वारा रूरल स्पी साहम और स्पी एस्पी एस्पी एडिशनल एस्पी दानापूरेवं बाट के द्वारा बारा कोख्यात अपरादियों को गिरस्टार्ट किया गया है जिसमें से करीब एक रैगूलर राइसर पांच पिस्टल और 15-20 राउंड जिन्दा कार्टूश ब्राबत किये गए हैं मोतिहारी के बनकटवा में एक हिरन की हत्या का मामला सामने आ है नेपाल से भटक कर काला हिरन बनकटवा गाउप पहुँच गया था ताचुप की बात ये रही है कि हिरन को ग्रामेडों की मदद से वन विभाग को पकड़ा और मोतिहारी लाने के बचाय चार वन पालकों के जिम में वहीं पर छोड़ दिया गया और अग्यात लोगों ने हिरन को मार डाले अगले सुबह का इंजार करने के लिए हम लोग चार आदमी को लगाया था क्या आप लोग रही है वहाँ सुबह हम लोग आगे कारवाई करेंगे इस पीच में जो है सो जुल भागे बस कोई कि चुड़ लोग जुड़ा करके उसको जानमार भी हिरात में है हत्या के बाद हिरन के सिंग और कस्तूरी लेकर हत्यारे फरार हो गया इस दमामले में दो वन पालकों को पूछताच के लिए हिरासुत मिलिया गया है कालाहिजन फस गया कहीं इसके बाद रक्सोल से बनविभाग की टीम आई उसने निकालने का प्रियास किया और जब नहीं निकल पाया तो उन्होंने चार आदमी को इस दिकूट कर दिया इसको देखने वक के लिए दुरभाग से चारों आदमी के मिली भगत हो या नहीं तो पूर्णा के रुपाली थाना के आजो कोपा गाउं में महस एक हजार रुपए के लिए एक भाई ने दूसरे भाई की जान ले ली बताया जार कि बड़े भाई ने चोटे भाई से एक हजार रुपए का कर्श लिया था लेकिन समय पर नहीं लोटाने की वज़ा से दोनों पूर्णा के वार से अदमरा किया गया और फिर उसकी आखे निकाल ले गई उसके बाद नहर के पास उसे फेक दिया गया इलाज के दोरान ले जाते समय फौजी की रास्ते में ही मौत हो गई तानपूर के गोला रोड में अपराधियों ने नासे घंच के कंपाउंडर की गोली मार कर हत्या कर दिया है और उसकी साइकल सहित साथ हजार रुपए भी लूट लिये इस घटा के बाद इलाके में देश्चत का माहौल है इस सिलसिले में तीन अपराधियों को गिरफतार किया गया है पुलिस नों से पूश टाश कर रही है पुलिस ने 6 नवव मर को हुए प्रेमी युगल हत्याकान का खुलासा कर लिया है समस्तिपुर में 6 नवव मर को प्रेमी जोड़े का शब बेड से लटकता हुआ मिला था पुलिस के मताबिक युवती के चाचा ने ही हत्या की साजिश रची थी पहले युवक के हत्या की गई उसके बाद जब युवती ने विरोध किया तो उसकी भी हत्या कर दी गई हत्या के बाद युवती के चाचा देवानंद ने इसे आपना हत्या का रूप देने के लिए दोलों के शब को पिर से लटका दिया फिलहाल पुलिस ने इस मामले में गौरी महतो और राजीव कुमार को गिरफ़तार कर लिया है और बागी अपरादियों की तलाश में चुट गई है सीवान पुलिस ने दो अलग-अलग अलाखों से छे अपरादियों को गिरफ़तार किया है इनके पास से दो पिस्टल, दो लैप्टॉप, एक फाइटर, छे मोबाइल फोन समेथ कई सामान जब्त किये गए चार अपरादि नगर थाना अलाखे के आनन्द मुहले से दबोचे गए वहीं दो को मुफसिल थाना अलाखे के कुर्मी हत्ता से गिरफ़तार किया गया है सभी बैंक के ग्राहकों से लूट पार्ट करने की फिराख में थे इसका राइक अंदर के चार अपरादि पकड़ेगा इनके साथ काफी ऐसा समान जो टैकेती की तयारी का लगता है जैसे हत्यार, गोलिया, साथ में लैप्टॉप, पेंडराइव और चाकू हर तरह की चीज़ मिली है इन सभी अपरादियों को नहीं खिरासत के बेजा जा रहा है जिससे इस तरह के अपराद के लगाम लग सके बेतिया पुलिस ने 50,000 के इनामी अपरादी हरी आदव को गिरफतार करने में काम्याबी पाई है हरी आदव को भारत और नेपाद के सीमा वरते लाके कंगली से गिरफतार किया गिया पुलिस के मताबिक हरी आदव पर रंगदारी हत्या आपरण और लूट के कई मामने दर्च है पचास से जादा जगहने कांडो में इसकी सरलिपता रही है राज सरकार के द्वारा पचास जार का इनाम भी इसके गिरफतारी पर गोशित किया गया था इसकी गिरफतारी यहां की टीम तथा नेपाल पुलिस से समन्नुए स्थापत कर सुनश्यत किया गया है लखी सराय जिले की सूर्य गड़ा पुलिस ने दो तसकरों को गिरफतार किया है गंगा सावर और मिथिलेश शेकुमार लंबे समय से हतियारों की तसकर ही कर रहे थे हतियार राते समय एनेच असी पर ये पुलिस के हपते चड़ गये इनके पास से तीन पिस्टल, पांच, मैक्सीन, पैंतालेस, जिन्दा कार्टूस और दो मोबाइल फोन समेथ तीन सो रुपे जब्द किये गये दोनों तसकर बगसर के जीतेंदर उपार ध्याई के पास हतियार ले जाने की फिराक में थे अब पुलिस जीतेंदर उपार ध्याई के यहाँ भी छापा मारने की तयारी में है पश्चिमी चंपारण के बगी बावा चौक से पुलिस ने तीन चरस तसकरों को गिरफतार किया है तसकरों के पास से साड़े चार केलो चरस हजब्द किये गये जिसके अंतराष्टिय मासार में खीमत एक करूर बताई जा रही है तसकरों के पास से एक एक हजार के बीस जाली नोट भी बरामत किये गये है साथी दो मोबाइल फोन, हम कार्ड और चोरी की दो बाइक भी जब्द की गई सभी तसकर नोटन इलाके से तालुक रखते है शेकपूरा में पुलिस ने शराब की कई भट्टियों को धस्त किया है मुरारपुर गाओं के टाटी नदी के किनारे शराब की अवयाद भट्टियां चलाई जा रही थी जब पुलिस की टीम वहाँ चापा माने गई तो दंग रह गई शराब की अंगिरत भट्टियां तालाप के किनारे बनी हुई थी समीन के अंदर शराब को छिपा कर रखा गया था लगबग चार दरजन से ज़्यादा शराब की भट्टियों को पुलिस ने ध्वस्त किया है और हजारों लीटर महुवा शराब को बहा दिया गया चापेमारी की भनक शराब माफिया को पहले ही लग गई थी पुलिस के पहुँशने से पहले ही सभी फरार हो गया तालाब और नदी के किनारे बड़े पहमारे पर अवय शराब का कारोबार की जाने से नदी का पानी भी दूशित हो गया है पिछले एक साल में यहाँ एक धरजन से ज़ादा बार चापेमारी की गई लेकिन चापेमारी की अगले दिन शराब माफिया फिर से अपने धंदे में जुड़ जाते है सिवाल रेंवे स्टेशन के टिकेट काउंटर पर दलालो का बोल बाला है अगर आप यहाँ तदकाल टिकेट लेने के लिए लाइन में लगे रहते हैं तो कंफर्म टिकेट शायद ही आपको नसीब हो क्योंकि आप से पहले दलाल काउंटर से कंफर्म टिकेट ले लेंगे और आपकी बारी आने तक कंफर्म टिकेट वेटिंग में तबदील हो जाएगा खूफिया कैमरे से ली गई तस्वीर इस पूरे खेल को उजागर कर रही है जिसमें काउंटर के अंदर का सच साफ साफ देखा जा सकता है रिजर्वेशन काउंटर के अंदर एक शक्स मौझूद है जो बुकिंग कलर के पीछे खड़ा है वो धीरे से एक परची बुकिंग कलर की तरफ बढ़ाता है और बुकिंग कलर की बड़ी चालाकी से पोर्जा बिना हाथ में लिए ही टिकेट बना देता है काउंटर के बाहर खड़े लोगों को लगता है कि उनका टिकेट बन रहा है जबकि ये टिकेट दलालों के हाथ में चला जाता है और बाहर खड़े लोगों से बुकिंग कलर कहता है कि वेटिंग हो गया इतना है नहीं धलाल और बुकेंग कलर्क की मिले भगत से काउंटर के अंदर ही ग्राहक को ट्रिकेट भी दे दिया जाता है और वहीं पैसे भी ले लिए जाते हैं पटना के संचर गांधी जैविक उध्यान में मौझूद वने प्राणियों पर भी ठंड का असर दिखाई देने लगा है हाला के चड़ियागर प्रवंदन की तरफ से वने प्राणियों को ठंड से बचाने के लिए तमाम उपाई किये गए हैं ताकि उन्हें कोई नुकसान ना हो शेर और बाग के लिए फूस के टार्ट लगाए गए हैं और ब्लोवर भी चलाय जा रहा है मागलपूर के कला केंडर में रंग ग्राम जन संस्कृतिक मंच की तरफ से आयोजे तीन दिवसी रंग महुटसव के दूसरे दिन लोक निर्थे एवं संकीत के प्रस्तुति पेश की गए इस प्रस्तुति को लोगों ने काफी सरा पट्ना की गानी मैदान में सरस मेला का शुभारंब हो गया है इस मेले में इस बार करीब 400 से जादर स्टॉस लगाए गया है मेले में कला और संस्कृति की बहतरीन जलक देखने को मिल रही है जार्कन विदासबा के शीतकारी निस सत्र का आज छठा दन है आज इस सदन में खादर स्टॉरक्षा पर विशेश चर्चा होगी साती चार्कन राज्य विश्व विद्याला विदायक 2015 को सदन में पेश किया जा सकता है जिस पर दोलों पक्ष के विदायक अपनी बात रखेंगे जिसके बाद सरकार इस पर जवाब देगी जिस सदन में लोहर्दगा के नवनर्वाचित विदायक सुखदे भगत शपत लेंगे विदान सबाध यक्षि डॉक्टर दिनेशु राम सुखदे भगत को शपत दिलाएंगे रविवार को केंद्री टीम में पलामू में सूखी के हालात का जायजा लिया केंद्र कृषि वर्भाग के अपर सचिव जलज श्रिवास्तव के निर्थत्वों में टीम ने चैनपूर और निविया गाओं का दौरा किया और किसानों की बात सुनी साथों जिलों में रिपेजन्डेटिब तरीके से जो हमने देखा एक सी ही स्थिती है कहीं पे किसी किजी खेद में 5% भी पुराने जो होना चाहिए फैदावार उसका 5% भी नहीं हुआ है कुछ में 60% तब हुआ है कभी ओला वरिष्टी हो गई कभी अल वरिष्टी हो गई इन सब की बात अलग है केंद्य टीम में किसानों को आश्वासन दिया कि सुखार की समस्या जल से जल दूर की जाएगी और जरूरत के मताविक मदद भी दी जाएगी बता दे आपको कि पलामू सूखे से सबसे ज़ादा प्रभावित जला है जारकर में रगवर सरकार के एक साल पूरा होने के मौके पर विभाग बार रपोर्ट कार जारी हो रहा है इसे के तहट खाद्य और उपभोगता विभाग ने रपोर्ट कार जारी किया विभाग का रपोर्ट कार सचिफ विने कुमार चौबे ने जारी किया विभागिय मंत्री सरुराय भी मौजूद नहीं थे इस तोरा रपोर्ट में राश्य खादिर सुरक्षा दिनियम 2013 को लागू करने को बड़ी उपलब्दी बताया जा रहा है इस अधिनियम के तहत राश्य में 51,70,119 परिवारों के बीच 1,30,000 टन अनाज हर मैने बाटा जा रहा है खादियो प्रभोगता सच्चिव ने बता है कि राश्य भर में 370 डाल भाद केंद्र चलाए जा रहा है राजी सरकार इस साल के सालों से 1410 रुपए प्रती क्विंचल की दर से धान खरी देगी एक साल की उपलब्दी बताने के दोरान खादियो प्रभोगता सच्चिव ने बताया है कि राजी में करीब 80,000 डुप्लिकेट राश्य कार्ड बने है जारकन के पूर्वक रशी मंत्री योगिंद्र साब को जमानत मेलने के बाद हजारी बाग जेपी केंद्रे चेल से रहा कर दिया गया करीब चार महिने बाद जेल से निकलने पर उनके समर्थकों ने जोरदार उनका स्वागत किया जेर से निकलने के बाद उन्होंने CCA वापस होने को नियाएक प्रक्रिया की जीत बताया सावनीर राजिस सरकार और जिला प्रशासन पर उनके खिलाफ साजिश रचने का इल्जाम लगाया है उन्होंने बढ़का गाउं समेथ पूरे राजिके किसानों के हित में आंदोलन जारी रखने की बात कही है देवगर के कुंडा बाइपास पर हजार रुपए की दवाएं फेकी गई हाला कि ये दवाएं ना तो सरकारी है और ना ही काम की इन में से जादर तर दवाएं एक्सपायर हो चुकी है समय रहते अगर ये दवाएं ज़रुरत मंदों तक पहुंच जाती तो किसी के काम आ सकती थी मगर ऐसा नहीं हुआ किसी ने दवाओं को लेकर बाइपास के खिनारे फेक दिया चत्रा में अन्रेंटर ट्रक के होटल में घुश जाने की वज़ा से दो लोगों की मौत हो गई घटा चत्रा हसारी बाग एनच सौकी है बताया जा रहा है कि आमरपाली कोल पर योश्टा से कोईला लेकर हसारी बाग की तरफ जा रही बारह चक का ट्रक अन्रेंटर होकर होटल में जागुसा दुमका के साग बहरी के बंगेवियास शिकारी पाड़ा जा रही गाड़ी पुल से नीचे जागिरी जिससे गाड़ी पर सवाद दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई वहीं दो लोग यसाथ से में गंभी रूप से जख्मी हुएं घायल में एक मुज़ग महिला और एक बच्चा भी शामिल है जिनका इलाज दुमका सदर अस्पताल में चल रहा है डाल्टन गंच का सरकारी बस स्टैन करोरों रुपए का राजस्वदेने के बाद भी बदहाल है बस स्टैन में चारों तरफ गंदगी का अमबार लगा हुआ है कहीं कोई साफ सफाई की वेवस्था नहीं बस स्टैन में एक कार्याला है जो अक्सर बंद रहता है यहां वो बसे हैं जो जर जर सिथी में चमशेदपूर के डिमना लेग में बीजेपी कमेटी ने एक वनभोज काईकरम कायजन किया इस वनभोज काईकरम में सूबे के मुख्या रगवर्दास में शामिल हुए इस दौरान सिथी में रगवर्दास ने क्रकेट गीत और संगीत का भरपूर लुट पोठाया जार्खर पचार चुनाव की नतीज़े आने शुरू हो चुके हैं जमशेदपूर में भी नतीज़े आये हैं भी शेबासा समीती से राजकुमार सिंग बतौर जला पाषजद सदस्रे के लिए रकॉर्ड मतों से विजई हुए हैं जीट के बाद राजकुमार सिंग ने कहा है कि वो विकास के लिए काम करेंगे दर्भंगा से सांसर्प कृति और पूर्व क्रिकेटर कृति जहां आजदाद ने डीडी सी के गुटाले के परदाफाश करने का दावा किया है कृति जहां आजदाद ने मीडिया के सामने एक वीडियो भी पेश किया है वीडियो में ये दिखाए गया है कि डीडी सीए ने 14 ऐसी कमपनियों को लाखों रुपए का मुगतान किया है जिसके बारे में अधूरी या फिर गलत जानकारी थी उन्होंने अपने वीडियो में बता है कि विकलिप्स फॉर इंजिया और संस्टार अख़वार ने पहले ही इस तरह का खुला सा किया है कि एक प्रिंटर का किराया 3,000 रोज और लाप्टॉप का किराया 16,000 रोज दिया गया है कृति आज़ाद ने पत्रकारों के सामें चुट की लिए उन्होंने कहा है कि अगर किसी को प्रष्टाचार में PhD लेना है तो वो DDCA जा सकता है हाला कि DDCA ने कृति आज़ाद के प्रष्टाचार के आरोपों को सिरे से खारिस किया है DDCA मामले पर अरुन जेटली ने कहा है कि वो केज़ी वाल समेथ आपके कुछ नेताओं के खिलाफ मानहानी का केस करेंगे वहीं गुजाले में जाच के लिए दिल्ली सरकार ने कमीशन ओफ इंक्वारी बनाने का अहलान किया